जैसा कि शासन से निर्देश थे कि जो जिन बच्चों के पास एंड्रॉयड फ़ोन है और उनको जूम के माध्यम से उनको शिक्षित किया जाए, बच्चों को शिक्षा क्योंकि स्कूल में उनको बुलाया नहीं जा सकता था, तो उनसे कांटेक्ट किया गया और टीचर्स को मोबिलाइज़ कराया गया और इस दौरान जो लोग कांटेक्ट में आए जिनके पास एंड्रॉयड फ़ोन थे, तो उनको नियमित जो पाठ्यक्रम जो हम लोगों ने बना रखा है उसका उसके तहत उनको शिक्षा दी गई। तो ये हमारे ऑफिसर्स के विशेष प्रयासों से ही संभव हुआ, लगातार मॉनिटरिंग करने के बाद ही संभव हुआ, क्योंकि आप जानती हैं रूरल एरियाज में एक तो उतनी अवेयरनेस नहीं होती है, दूसरा इस तरह के एंड्रॉयड फ़ोन वगैरह भी बहुत ही कम लोगों के पास होते हैं। तो जिनके पास हैं उनको मोटिवेट करके और उन बच्चों को नियमित बैठाना एक बहुत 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 बड़ा टास्क था, जिसको कि हमारे टीचर्स ने किया, हमारे ऑफिसर्स ने इसकी मॉनिटरिंग की। उससे हमें काफ़ी कुछ जो शासन के निर्देश थे उसके तहत हमें करने का मौका मिला। टीचर के लेवल पे ये बहुत बड़ी चीज़ नहीं थी, क्योंकि आपने देखा होगा कि अभी पिछले पाँच साल में, बल्कि पाँच नहीं बल्कि साढ़े तीन साल, आपके साढ़े तीन साल में दो बड़ी बड़ी भर्तियाँ हुई हैं, जिसमें टीचर्स काफ़ी यंग जनरेशन के लोग हैं और वो काफ़ी इन सब चीज़ों के बारे में उनको नॉलेज है, उनको तो उनको बताने में और जिन लोगों को जिनको जानकारी नहीं थी उनको बैठाया गया, उनको कैसे जूम से वो क्लास लेंगे बच्चों के, वो सब चीज़ें उनको बताई गई।
हुँ, हुँ।
तो आसानी से मैं वो उनको उन तक पहुँचने में तो ज़्यादा दिक्कत नहीं आई, लेकिन हाँ बच्चों तक जो स्टूडेंट्स थे उन तक के लिए ज़रूर दिक्कत है।
हुँ, हुँ।
वो दिक्कत इस वजह से है क्योंकि सभी बच्चे जो है बड़े रूरल बैकग्राउंड के हैं और मैंने जैसा कि आपको बताया कि उनके पास उनके पेरेंट्स जो हैं वो अधि अधिकांश पेरेंट जो है वो एंड्रॉयड फ़ोन अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो वहाँ उस लेवल पे ज़रूर दिक्कत आई, लेकिन प्रयास किए गए तो बहुत से बच्चों ने जूम के माध्यम से उनको पढ़ाया जा सका। उसके लिए तो उन उनको हम एक जगह गैदर नहीं कर सकते थे, इस तरह के इंस्ट्रक्शन थे। अब तो काफ़ी अनलॉक अनलॉक हो गया है, लेकिन दो महीने पहले तक हम लोग इस तरह की मीटिंग्स भी नहीं करते थे, लोगों को इकट्ठा करके बात भी नहीं करते थे, तो बहुत बहुत से कंसर्न्स कंस्ट्रेंट्स थे, जिसकी वजह से उन तक हम लोग नहीं पहुँच पा पहुँच पा रहे थे। लेकिन हाँ, उनके पेरेंट्स को ज़रूर हम लोग ने मैसेज करवाया था कि घरों में वो पढ़ा सकते हैं। कुछ हमारे दूरदर्शन के भी प्रोग्राम थे, जो जो टीवी के माध्यम से देखे जा सकते उसका भी प्रचार प्रसार हमने किया था।
हुँ, हुँ।
वो एक उनका फिक्स स्लॉट था कि इतने इतने बजे इतने से इतने बजे तक इस क्लास के की क्लासेस चलेंगी। तो उनका फ़ायदा बच्चों को मिला है, उन बहुत से पेरेंट्स ने अपने बच्चों को टीवी के माध्यम से भी पढ़ा पढ़ाने का काम किया है।
हुँ, हुँ। अच्छा सर, आपके एरिया में क्या पलायन करके मज़दूर भाई वापस लौटे? उनके साथ उनके छोटे बच्चे भी थे, मतलब स्कूल जाने वाले बच्चे थे उस ऐज के और अगर थे तो उनकी एजुकेशन कंटिन्यू रहे, क्या उसके लिए कोई मेजर लिए गए?
देखिए, हमारे यहाँ के जो भी लोग बाहर थे, वो अधिकांश पुरुष ही थे।
हुँ, हुँ।
बहुत ही कम संख्या में ऐसे थे जो फैमिली के साथ बाहर थे।
अच्छा।
लेकिन वो जब वापस आए तो वापस आने के 1-2 महीने के बाद फिर उनकी डिमांड वहाँ हो गई। तो अधिकांश इस तरह के जो लोग थे वो भी वापस चले गए।
हुँ, हुँ। हाँ।
तो कोई बहुत बड़ा मेजर उसमें कोई चेंज हमें नहीं दिखाई दिया कि उसकी वजह दो है कि मैं, मैं जो समझता हूँ 75% तो फैमिली को यहीं पे छोड़ के जाते बाहर गए हुए थे।
हुँ। हुँ, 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 हुँ।
और जो फैमिली के साथ यहाँ बाहर थे वो फिर फिर बहुत जल्दी ही वापस चले गए। तो बहुत ज़्यादा उससे फ़र्क नहीं पड़ा।
ठीक।
इसको हम यदि इस तरह लें कि अभी हम लोग हम हमारी इकोनॉमी इतनी मज़बूत नहीं है। और स्पेशली जो मैं समझता हूँ सिक्सटी परसेंट जो पॉपुलेशन हमारे जो रूरल एरियाज़ में है और जो वो किसी तरह ये ये भी बात ये बात भी है कि उनके लिए रोटी अब कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं रह गई है, लेकिन हाँ, उनके पास अभी इतने इक्विपमेंट्स इक्विपमेंट्स वगैरह नहीं है कि वेल इक्विप्ड हो और वो हर हर तरह की स्थिति में अपने को उन, उनका सर्वाइवल हो सके या बहुत अच्छे तरीके से सब चीज़ों को फेस कर सके। दिक्कतें तो आती हैं और दिक्कतें आई भी, और मैं समझता हूँ कि चूँकि हम लोग तो हमेशा क्राइसिस मैनेजमेंट में ही लगे रहते हैं, तो हम लोगों के लिए बहुत बड़ी बात नहीं थी, हम लोगों को पता था कि हम हम इस काम को कर ले जाएँगे। लेकिन बच्चों की एजुकेशन तो प्रभावित हुई है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। जो लोग बहुत अच्छे इंस्टीट्यूशन में पढ़ रहे हैं वहाँ पर भी वो इंस्टीट्यूट खुले नहीं है, उनके बच्चे भी जूम के के माध्यम से पढ़ रहे हैं, उन बच्चों के भी एक्सपीरियंस इसी तरह के है कि पढ़ाई में वो बात नहीं रहती है जो क्लास में क्लास अटेंड करने में रहे। तो ओवरऑल गुणवत्ता पर तो प्रभाव पड़ा है।